दोस्तों अपने इस वीडियो पर आप क्लिक करीजिया है तो इस वीडियो को लास्ट लग जबूर देखिए आपने थम्नियर का बिलकु ठीक पड़ा कि कैसे F3 शॉटकट की की मदद से आप किसी एक कंपनी की इंट्रीज को दूसरी कंपनी में कॉपी कर सकते हैं तो आइए स्टार्ट करते हैं Welcome to the Professional Accountant और मैं कूर सैफी दोस्तों देखिए हमारे पास दो कंपनी है लिस्ट आफ कंपनी में एक प्रफेशनल अकंपनी और दो दी प्रफेशनल अकंपनी वह कंपनी है जिसके अंदर डाटा है और प्रफेशनल अकंपनी है जिसके अंदर प्रफेशनल अकंपनी करना मैं आपको दिखा देता हूं देखिए प्रफेशनल अकंपनी के अंदर भी मैं आपको पर्फेशेस लेजर में ले जाता हूं देखिए यहां पर्फेशेस लेजर के अंदर कुछ इंट्रीज आपको नजर आ रही है यहां परफेशेस वाउचर अब मैं आपको लिए जाता हूँ प्रोफेशनल अकाउंटेट में जाता हूँ तो आपको यहां ब्लाइंक मिलेगा यहां कोई इंट्री नहीं है देखे परचेस रजिसर है यह ब्लैंक है अब मुझे क्या करना है वो सभी इंट्री को कॉपी करनी है आपको इंट्री को ओपन करने के बाद आपको ऑफ30 की प्रैस करने जैसे आप F3 की प्राइस करेंगे तो आपकी सामने list of company open हो जाएगी जिसके अंदर वो सभी company शोड़ होगी जो आपने अपनी टैली के अंदर open की विए अभी मुझे क्या करना है professional the professional account की entry professional account में transfer करना है तो मैं यहां से professional accounting चुल देता हूँ और click करता हूँ जैसे ही मैं click करता हूँ देखिए यह जो voucher है पूरा का पूरा shift हो चुका है professional accountant वाली company में अब मुझे simply हां से control A प्राइस करना है ताकि यह entry मेरी हां save हो जाए देखिए मेरी save होगी उसके बाद same next entry के लिए same process मैं click इसे इंटर करता हूँ फिर F3 से मैं वह company choose कर ली यानि professional accountant जिसके अंदर मुझे copy करनी है और control यह से मैंने इसको save कर दिया है उसके बाद next यह दिखिए बिल्कुल same process आपको जो भी entry copy करनी है उसको open कर लेना है पट इक चीज़ दिहान रहे हैं दोस्तों entry जब ही copy होगी जब आपकी दोनों companies के अंदर laser बिल्कुल same name से होंगे उनमे space का भी जरा भी फरक नहीं होना चाहिए otherwise यह आप copy नहीं कर पाएंगी यानि कि F3 shortcut की हां काम नहीं करेगी तो आइए चलते हैं देखते हैं यह कैसे possible है कि वह entry है क्या वहाँ copy हुई या नहीं हुई अब मैं आपको ली चलता हूँ professional account वाले ट F3 shortcut की कहें मदद से आप कैसे किसी यह company की interest को दूसरी company में copy कर सकते हैं तो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज हमारे चैनल को subscribe कीजिए साथ ही bell icon पर भी क्लिक कीजिए ताकि आपको जब भी हम कोई अब new tricky video upload करें उसकी notification आपको मिल सकें साथ ही तब भी कोई video upload करें वो आप सबसे पहले देख पाएं तो मिलते हैं next video में तब तक के लिए bye bye